राधे राधे, हरे कृष्णा। मैं Kavita Totla, lecturer in Hindi, government of Rajasthan. RPSC Hindi से तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों का मेरे YouTube channel Hindi lecturer Kavita Maheshwari पर बहुत बहुत स्वागत है। फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं या सेकंड ग्रेड की कर रहे हैं, किसी भी ग्रेड की कर रहे हैं, आप मुझसे जुड़ सकते हैं यूट्यूब में और यूट्यूब के माध्यम से आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, क्योंकि जिन नोट्स को पढ़कर, जिस रणनीति को फॉलो कर कर मैंने 2018 में व्याख्याता की एक सीट प्राप्त की है, वही सारी चीज़ें, वही सारे नोट्स, वही सारी पीडीएफ मैं मेरे टेलीग्राम चैनल पर भेजती हूँ, निःशुल्क पोस्ट करती हूँ, ताकि आप सभी को वो कंटेंट आसानी से मिल सके और आप सब भी मेरी ही तरह मेहनत करके और अपनी एक सीट इस आरपीएससी में पा सके। तो मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम है हिंदी के रंग कविता तोतला के संग। और वहाँ पर जाकर हिंदी में ही आपको सर्च करना होगा टेलीग्राम पर जाकर, नहीं तो मेरे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि हिंदी की तैयारी बहुत टाइम से इस चैनल पर चल रही है, जिसमें हिंदी साहित्य का इतिहास हो चुका है, काव्यशास्त्र पूरा हो चुका है और बहुत सारी अब जो नई चीज़ें हैं, यानी सेकंड ग्रेड में हिंदी के पाठ्यक्रम में जो भी परिवर्तन हुआ है और जो जो नई चीज़ें ऐड हुई है वो सारी की सारी मेरे चैनल के माध्यम से आपको करवाई जाएगी। मार्केट में बुक आई है, नहीं आई है, जैसी आपको चाहिए वैसी नहीं है, कुछ गाइड आई है लेकिन जो हमें चाहिए वो नहीं है। ऐसी बहुत सारी स्थितियाँ बनी हुई है कि नया जो ऐड हुआ है सेकंड ग्रेड में उसको हम कहाँ से पढ़ें, कैसे पढ़ें, किस तरह से हमारी रणनीति होनी चाहिए, किस तरह से हमें पढ़ना है, कैसे आने वाले चार महीनों में सेकंड ग्रेड की तैयारी को दो बार हम कोर्स कर सकें, ऐसा हमें करना है, क्योंकि जीके में भी बहुत सारा परिवर्तन है और सब्जेक्ट में भी बहुत सारा परिवर्तन है। तो जब तक आपको कोई सोर्स अच्छा सा मिल नहीं जाता मार्केट में, हो सकता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को मिल भी चुका है, लेकिन जितने कमेंट्स मेरे पास आए हैं, जितने विद्यार्थी मुझसे जुड़े हैं, उन सभी के अनुसार जो हिंदी का नया पाठ्यक्रम है वो पूरा का पूरा मैं आपको मेरे चैनल के माध्यम से पूरा करवाऊंगी, जो नया जुड़ा है वो, क्योंकि जो पुराना है उसके लिए मैं पूरी रणनीति बता चुकी हूँ, उसके लिए मैं बहुत सारा मैटर पहले से ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुकी हूँ। टेलीग्राम में पीडीएफ फॉर्म में पड़ा है, प्रिंट आउट निकलवा लीजिए या फिर न लिख लीजिए, क्योंकि जो स्टूडेंट्स मुझसे जुड़े हैं काफ़ी लंबे समय से, उन्होंने सारे नोट्स अपने हाथों से बनाए हैं और या फिर जो लेट जुड़े हैं उन्होंने प्रिंट आउट भी निकलवाया है। आप अगर पहली बार मुझे सुन रहे हैं तो फिर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हर दिन अब जो नया कंटेंट है वो इस चैनल पे आपको देखने को मिलेगा। मार्केट में कोई बुक आ गई है वो भी लेके आ सकते हैं, नहीं भी लाना चाहें तो यहाँ पर जो पढ़ाया जाएगा वो पीडीएफ फॉर्म में आपके पास आपको मिल जाएगा, तो आपको किताब लाने की भी ज़रूरत नहीं है। फिर भी आप लाना चाहें वो आपकी इच्छा है।
बाकी मैं पहले आपको बता देती हूँ कि नया पाठ्यक्रम क्या है। वैसे तो मैं पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ। आज का जो मेरा वीडियो है वो एक रणनीति को लेकर है। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि मैं सेकंड ग्रेड के विद्यार्थियों के लिए एक रणनीति लेकर आने वाली हूँ इस रीट के जस्ट बाद, जिसमें मैंने ये भी कहा था कि 26 और 27 तारीख को आपको क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, ये रणनीति है मेरी। क्योंकि 24 को रीट का पेपर हो चुका है, 25 आप रिलैक्स हो चुके हैं, अब आपके पास इतना समय नहीं है कि दो से तीन दिन आप ख़राब करें। तो 26 और 27 का मैंने एक टाइम टेबल डिसाइड किया है। मैंने आपको कुछ टॉपिक्स दिए हैं, फर्स्ट पेपर जीके में भी और सेकंड पेपर जो आपका हिंदी का है उसके अंदर भी। वही 26 और 27 का टाइम टेबल लेकर मैं आई हूँ इस वीडियो में। लेकिन वहाँ तक जाने से पहले एक बार हमारी आरपीएससी ने जो पाठ्यक्रम हमारे लिए नया निकाला है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता हो, तो इसीलिए मैंने ये पाठ्यक्रम भी इसमें जोड़ा है। हो सकता है बहुत सारे फ्रेशर्स हो तो वो उनको मैं बता दूँ कि पहले पाठ्यक्रम अलग था सेकंड ग्रेड का हिंदी का, अभी पाठ्यक्रम में फेरबदल किया गया है। यदि आपके पास नया पाठ्यक्रम नहीं है तो फिर आप उसे निकाल लीजिए और अपनी टेबल पर रख लीजिए और नए पाठ्यक्रम के अनुसार नए जोश के साथ नई तैयारी को शुरू कर दीजिए। चार महीने आपके पास है। यदि आप मेरी बताई हुई रणनीति से चलते हैं, चार महीने में दो बार कोर्स करेंगे। अब यहाँ एक समस्या और निकल के आएगी कि जो पहले से तैयारी कर रहा है उसके पास तो सारा का सारा मैटर है कि जीके में भी सारा कोर्स उसके पास है और आपकी हिंदी में भी उसके पास सब कुछ है, उसको केवल मेरी रणनीति को फॉलो करना है। लेकिन यहाँ पर एक सवाल और ये भी है कि जिसके पास कंटेंट नहीं है और जो अभी से तैयारी में लगा है वो क्या करे? तो वो ये करे कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और एनसीईआरटी और पुराने पेपर कह कह के थक चुकी हूँ। रीट के एग्ज़ाम में भी मेरा फुल फोकस था राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब और एनसीईआरटी की किताब और पुराने पिछले जितने भी पेपर हुए हैं उन सबको किस प्रकार से हल करना है, ये सब मैं लगातार दस दिनों में आपके सामने दो से चार बार आई और मैंने बहुत कहा कि अगर आप ये कर लेते हैं तो फिर आप सफलता के नज़दीक है। जिन्होंने ये किया है उन्होंने कमेंट सेक्शन में कहा है कि मैम बहुत शानदार पेपर गया, और जिन्होंने ये सोचा कि ये सिर्फ कहने की बातें हैं तो वो पेपर दे के आ चुके हैं, उन्हें पता भी लग चुका है कि बात में कितना दम था या नहीं था। फिर से वही है कि मैटर नहीं है, हमने तो अभी से शुरू की है, तो आप एन सी आर टी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ले आइए, उनमें से कर लीजिए। सेकंड ग्रेड के विद्यार्थियों को यदि ये दिक्कत है, हम इस पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग यानी कि जो हमारे जीके का है या फिर जो हमारी हिंदी का है, हम कैसे पढ़ें, तो फिर मैं यही कहूँगी आपसे कि मैंने फर्स्ट ग्रेड के जीके के पेपर के लिए एक वीडियो बनाया है, जिसमें माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताबें और एनसीईआरटी की किताबों को प्रेफर किया है, वहाँ पर तरीका बताया है। तो आप हालांकि तैयारी सेकंड ग्रेड की कर रहे हैं, मुझे पता है, लेकिन आप उस वीडियो को एक बार, समय थोड़ा सा आपका ख़राब होगा, पर 19-20 मिनट का वीडियो है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, या फिर हो सकता है 19 नहीं, मैं बोलने में गलती कर रही हूँ, शायद आधे घंटे का वीडियो है। आप एक बार जाकर उसे देखिए, आपको पता चल जाएगा कि जीके की तैयारी आपको कैसे करनी है, किस माध्यम से करनी है और किस तरीके से करनी है। क्योंकि वो पाठ्यक्रम फर्स्ट ग्रेड का है, लेकिन सोर्सेज मैंने वहाँ पर आपको माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और एनसीईआरटी का बता रखा है। तो आप उसे फॉलो करके अपने जीके के पेपर को भी बहुत बेस्ट बना सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत करनी होगी, थोड़ी सी तपस्या करनी होगी, शॉर्टकट नहीं अपनाना है। रीट में शॉर्टकट अपना कर देख चुके हैं जो विद्यार्थी, उनको तो अब बिल्कुल भी नहीं अपनाना चाहिए। शब्द कड़वे हैं लेकिन सत्य है कि आपको शॉर्टकट चाहिए, सीधा सीधा चाहिए। मेहनत नहीं करना चाहते तो उसका कोई भी इलाज नहीं है। आपको ये लगता है कि किसी भी एप्लीकेशन के कोर्स से हम पास हो जाएंगे या फिर छोटी मोटी गाइड ला के हम निकल जाएंगे, नहीं हो सकता। एप्लीकेशन का कोर्स तो बहुत सारे बच्चे लेते हैं, लेकिन वहाँ पर भी ढंग से नहीं पढ़ते। वो जो टीचर वहाँ पर पढ़ाता है ना, बहुत मेहनत करता है वो भी, लेकिन वहाँ पर भी विद्यार्थी ढंग से नहीं पढ़ता है। कमी सिर्फ ये है कि हम जहाँ से पढ़ रहे हैं ना, उसको ईमानदारी से नहीं पढ़ रहे हैं, पूरा उसी में घुस के नहीं पढ़ रहे हैं। चाहे आपने किसी एप्लीकेशन से कोर्स ले रखा है तो भी, चाहे आपने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड या एनसीईआरटी की किताबें ले ली हो तो भी, फ़र्क यही है कि हमने एक दो बार पढ़ लिया, मतलब शुरू शुरू में जोश में आके एक महीना दो महीना, उसके बाद जोश ठंडा हुआ और उस पर ध्यान देना बंद कर दिया। अब हमें कुछ नया चाहिए, इस नए के चक्कर में ही बर्बाद हो चुके हैं। सच्चाई ये है, एक ही मैटर पढ़ो, उसी पे विश्वास रखो, उस गुरु पे विश्वास रखो, उसके कोर्स पे भरोसा रखो और उसी को लगातार करते हुए चलो, है ना, और बार बार करो। चाहे आपने कहीं से कोर्स लिया हो तब भी, चाहे जो मैं बता रही हूँ कि किताबें, अब मैं किताबों का बार बार इसीलिए कहती हूँ क्योंकि मैंने किताबें ही पढ़ी है, ठीक है। हाँ, अगर मैंने सहारा लिया है तो मैंने यूट्यूब चैनल्स का सहारा लिया है, उसमें भी जीके में मैंने केवल अजय सर है, अजय जी चौधरी, उन्हीं को पढ़ा है और मैंने जीके में किसी को नहीं पढ़ा है, क्योंकि वो बहुत ही ऑथेंटिक किताबों से बहुत ही अच्छा पढ़ाते हैं। और जब मैं पढ़ा पढ़ती थी उस वक्त उनके एप्लीकेशंस पे कोर्स होंगे पर शायद इतने नहीं थे जितने अभी हैं, तो मैंने उनके यूट्यूब चैनल को पूरी तरह से पकड़ा हुए था।
और जो मैं उनसे पढ़ती थी तो पूरी शिद्दत के साथ पूरा भरोसा करके पढ़ती थी, ऐसा नहीं है। हाँ उन, उनको पढ़ा, लेकिन ऐसा नहीं कि उनके साथ साथ केवल मैंने उन्हीं को पढ़ा। मैंने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड एनसीईआरटी इनको भी पकड़ा और मैंने इनको भी पढ़ा। मुझे गूगल पे मिला तो मैंने गूगल से भी पढ़ा, विकीपीडिया भी पढ़ा। मैंने हर उस चीज़ को छाना, हर उस चीज़ को मैंने परखा, हर उस चीज़ का शोध किया, जहाँ से एक एक पॉइंटों के लिए भी मारामारी कर सकती थी, एक एक नंबर के लिए भी कर सकती थी। तो ऐसा नहीं है कि आपने कहीं एक पे डिपेंड हो गए, आपको सब तरफ नज़रें रखनी होगी। स्पेशली यदि आप चाहते हैं कि अब जो कंपटीशन है और जिस तरीके का माहौल है उसमें यदि एक सीट आपको लेनी है तब तो आपको ये सब करना ही होगा। क्योंकि 2018 का जो पेपर मैंने दिया जीके का, उसमें हवाएं टाइट थी, कुछ भी हवा नहीं लगी कि उसने क्या पूछा जीके में। उसको देने के बाद से मुझे ये तो समझ में आ गया कि अब जितने भी पेपर या जितनी भी वैकेंसीज आगे आने वाली है, बस देखते जाओ क्या गेम खिलाती है, क्या खेल खिलाती है। तो बस इसीलिए बार बार मेरा फोकस एनसीईआरटी और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और पुराने सालों के आए हुए पेपर पे रहता है। पुराने सालों के आए हुए पेपर भी ऐसे नहीं कि निकाल लिया, पढ़ लिया, हो गया। उनको कैसे करना है, क्या करना है, इस वीडियो में नहीं बताऊंगी, काफ़ी लंबा होगा। पूरी की पूरी एक वीडियो है मेरी प्लेलिस्ट में कि पुराने पेपर को कैसे सॉल्व किया जाता है, और जिसने किया है उसको इस रीट में बहुत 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 फ़ायदा हुआ है। अगर यकीन ना हो तो कमेंट सेक्शन चेक कर सकते हैं कि उन्हें कितना फ़ायदा हुआ है। ठीक है, अब मैं आपसे बात करूंगी कि आप सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, उम्मीद है सारा मैटर आपके पास होगा, नहीं है तो मैंने सोर्सेज बता दिया, जाकर कर लीजिए। 26 और 27 तारीख की एक रणनीति मैंने बनाई है, उसको आपको फॉलो करना है। 26 तारीख को जीके में आपको क्या टॉपिक पढ़ना है और आपको आपकी हिंदी में क्या टॉपिक पढ़ना है, ये मैंने लिखा है। उसके बाद मैंने 27 तारीख में भी जीके के टॉपिक लिखे हैं, हिंदी के टॉपिक लिखे हैं। अब उन टॉपिक पे जाने से पहले एक बार की ये वाली चीज़ है जो देख लेते हैं कि नया क्या-क्या ऐड हुआ है। तो नया आपका सिर्फ जो है वो है स और द. आपके हिंदी में स और द पार्ट ही ऐसे हैं जो कि एकदम बिल्कुल नए हैं, और जो पाठ्यक्रम में परिवर्तन हुआ है वो भी यहीं पे हुआ है। और मैं भी आपको ये स और द वाला पार्ट ही करवाऊंगी, बिना मतलब का टाइम वेस्ट ना तो मैं आपका करूंगी, ना मेरे पास इतना वक्त है, क्योंकि ग्रामर का सोर्स आप सबको पता है, हिंदी ग्रामर आपको कहाँ से पढ़नी है, कितनी बार मेरे वीडियो में मैं बता चुकी हूँ कहाँ से करनी है, सबको पता है। और ये स्नातक स्तर मैं पूरा का पूरा करवा चुकी हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे, और इस स्नातक स्तर की पूरी पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पर भेज चुकी हूँ, जिसे आप निकलवा सकते हैं, प्रिंट आउट लिख सकते हैं, जैसा आपका मन करे वैसा। कोई भी कॉस्ट नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट सब कुछ दे चुकी हूँ। अब जो नया पोर्शन आया है वो खाली स और द ही है और हम इसी को पढ़ेंगे और शुरुआत भी हमारी यहाँ से होगी। हिंदी भाषा का उद्भव और विकास, हिंदी और उसकी बोलियाँ, उसका सामान्य परिचय, देवनागरी लिपि। ठीक है, यहीं से मैं आपको पढ़ाना शुरू करूँगी, फिर उसके बाद हम आगे से आगे बढ़ते जाएंगे। और इसमें भी एक और चीज़ है, शायद ही मुझे आ, मुझे नहीं लगता कि यूट्यूब पे इस तरीके से कोई पढ़ाता होगा या फिर पढ़ा भी रहा होगा तो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ मेरा पढ़ाने का तरीका आपको यहाँ अलग होगा। इसीलिए होगा क्योंकि आपके पास समय है केवल चार महीने, सिर्फ चार माह का समय, ज़्यादा नहीं है। यदि मैं अब मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा सेकंड ग्रेड के विद्यार्थियों, ठीक है, वीडियो को स्किप कर रहे हो तो रुक जाइए, ध्यान से सुनिए, मैं आपको वो चीज़ बता रही हूँ जो बहुत काम की है। चार माह आपके एग्ज़ाम के हैं। यदि आप ये सोचते हैं कि मैं एक एक चीज़ को यहाँ आपको डिटेल से इसी चैनल पे पढ़ाऊँ, फिर मैं इसकी पीडीएफ आपको सेंड करती जाऊँ, तो फिर आपका एग्ज़ाम आ जाएगा, तब तक भी आपका कोर्स नहीं होगा। बिल्कुल आप ये बात सही सुन रहे हैं, अगर नींदों में तो उठ जाइए, नहीं होगा। और मैं मेरा यूट्यूब चैनल चैनल चलाने के लिए आपको भंवर जाल में या भ्रमित नहीं कर सकती, क्योंकि मुझे अगर मेरा चैनल चलाना है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं यहाँ पर पढ़ाती रहूँगी, चैनल चलता रहेगा। आप निकल जाएंगे तो क्या आपके आने वाले भाई बहन और है, वो और सेकंड ग्रेड की तैयारी करेंगे, और पाठ्यक्रम जो अभी बदला है वो अब नहीं बदलेगा, एक दो साल तक, चार साल तक तो यही रहेगा, ठीक है ना। लेकिन मुझे चैनल नहीं चलाना है, जितने भी विद्यार्थी पूरी आत्मीयता से मेरे साथ जुड़े हैं मुझे उनका कोर्स कराना है, तो यदि आप सब तैयार हैं तो ही मैं ये काम कर पाऊँगी, अन्यथा मैं ये काम नहीं कर पाऊँगी। आपको क्या करना होगा ध्यान से सुन लीजिए। ये जो आपका, आपको यहाँ पर कबीर, तुलसीदास, सूरदास, मीराबाई, बिहारी रत्नाकर, सूर्यमल मिश्रण, रामधारी सिंह दिनकर, जयशंकर प्रसाद, रामचंद्र शुक्ल, मोहन राकेश, यादवेंद्र शर्मा, कहानियाँ, उसने कहा पूस की रात पटाक्षेप नहीं होगा, उजाले के मुसाहिब। ये जो आपको इतना लंबा चौड़ा दिख रहा है, इसमें आपको बहुत बड़ा काम करना होगा यदि आपको जल्दी से कोर्स करना है तो। पढ़ने वाला जो स्टूडेंट है वही करेगा, ये मैं पहले ही बता रही हूँ। बाकी आते तो बहुत है भीड़ में, है ना, पेपर भी बहुत देते हैं, पर सिलेक्शन उन्हीं का होता है जो पूरे दिल से, पूरी शिद्दत के साथ चलते हैं। उसमें आपको ये करना होगा, यहाँ पे देखिए, अगर आप कहेंगे कि मैडम आप ही पढ़ाओ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, कोर्स लंबा चलेगा, ठीक है, और एक वीडियो एक एक दो दो घंटे का भी बन जाएगा, बोर आप ही होंगे, मुझे कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ, यदि आप उस तरीके से चले तो मैं हंड्रेड परसेंट कहती हूँ आप इतना शानदार कोर्स करेंगे ना, सिर्फ एक महीने के अंदर आप इस चीज़ को कर जाएंगे और दोबारा रिवीजन के आप तीन बार कर जाएंगे। कैसे करेंगे? पहले ये होता था कि मैं पहले यूट्यूब पे पढ़ाती थी, फिर आपको मैं पीडीएफ सेंड करती थी, ठीक है। अब मैं उल्टा काम करने वाली हूँ, ध्यान से सुनना। मैं इन सब की पीडीएफ पहले आपको टेलीग्राम चैनल पर भेजूंगी, ध्यान से सुनिएगा। मैं आपको पहले इन सब की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर भेजूंगी और जैसे कि अब मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे समझा देती हूँ, जैसे कि यादवेंद्र शर्मा का खून का टीका, ये हम लेते हैं। अब ये है 204 पेज का, कितने पेज का? 204 पेज का। अब 204 पेज आप भी बहुत अच्छे से जानते हैं कि यदि मैं पढ़ाने बैठी ना तो एक डेढ़ महीना निकल जाएगा, तब तक केवल यही पूरा नहीं होगा। और आपके पास और इतना टाइम नहीं है और मेरे पास भी इतना समय नहीं है और ना मैं अपने चैनल को चलाने के लिए आपको भ्रमित कर सकती हूँ। तो मैं क्या करूँगी, मैंने आपको ये भेज दिया, उसके बाद आपको मैं इसमें से पेजेस का टारगेट दे दूँगी कि आपको एक दिन में इसमें से 50 पेज करने हैं और इतना तो करना ही पड़ेगा, तब जाके चार दिन में ये पूरा हो पाएगा। आप इसको पढ़ लेंगे पचास को, उसके बाद मेहनत देखो आपको ही करनी होगी। अब आप सोचेंगे मैडम आप तो सीधा सीधा हमें दे रही है तो फिर आप क्या मेहनत कर रही है। जहाँ बहुत बड़ा पार्ट है वहाँ आपको चलना ही पड़ेगा। हाँ, जैसे छोटी चीज़ें हैं उनमें दिक्कत नहीं आएगी, पर अगर मैं लेके चलूँगी मुझे दिक्कत नहीं। फिर भी आपको लगता है कि नहीं हमें तो 204 पेज है, आप भले रोज़ के 10 पेज ही कराओ, 5 पेज ही कराओ, लेकिन आप ही पढ़ाओ, मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैं पढ़ा दूँगी। मैं रोज़ के 5 पेज से ज़्यादा नहीं कर पाऊँगी, फिर कोर्स आपका लंबा खींचेगा। फिर अंत में आप ही कहोगे कि मैडम आपके भरोसे रहे और आपने हमारा कोर्स भी नहीं कराया और हम तो आप पे ही डिपेंड थे। ये शब्द भी फिर आपके ही होंगे यहाँ। तो बेटर है कि जैसा या तो मैं कह रही हूँ वैसा कर लीजिए, क्योंकि समय कम है। तो 204 पेज है, अब वो मैं एक एग्जाम्पल दे रही हूँ यहाँ, है ना। तो माना कि मैंने कह दिया आपको 50 पेज करने हैं, यानी आपको उस दिन 50 पेज करने ही है, ठीक है। उन 50 पेज के बाद मैं आपको सिर्फ इतना ही है कि मैं आपको बस टारगेट दे दूँगी कि आपको यहाँ से 50 पेज करने हैं और उन 50 पेज में कॉपी पेन लेके बैठना है और साथ के साथ वन लाइनर इम्पोर्टेंट बनाते जाना है।
क्योंकि वो आपके शॉर्ट नोट्स बनेंगे। अब आप ये चाहेंगे कि मैं बनाऊं तो मैं नहीं बनाऊंगी। मैं इसीलिए नहीं बनाऊंगी, ऐसा नहीं है कि भाई मुझे बनाने में कोई नुकसान है, लेकिन यदि आप खुद से पढ़ के खुद बनाते हैं खुद के हाथों से, तो आपको सौ प्रतिशत उसका फ़ायदा मिलेगा। मेरे बनाए हुए नोट्स आपके लिए कतई कारगर सिद्ध नहीं होंगे, बिल्कुल भी नहीं होंगे, ये मैं आपसे साफ कह रही हूँ, क्योंकि मैं पढ़ाऊँगी नहीं, यहाँ से पढ़ने के लिए कहूँगी, तो आपको ये करना होगा। इसी तरीके से मैं आपको टारगेट्स देती जाऊँगी और आपसे करवाती जाऊँगी। यदि आप इन टारगेट्स को लेके और मेरे साथ साथ करते गए तो तो आपका कोर्स दो महीने में हो जाएगा। बाकी आपके चार महीने क्या आठ महीने भी लग गए ना, तो आप इस सेकंड ग्रेड के कोर्स को नहीं कर पाएंगे, क्योंकि पिछली बार से इस बार बहुत लेंदी हो चुका है। ये दिखने में बहुत छोटा लग रहा है, लेकिन ये बहुत भारी हो चुका है। ठीक है, आशा करती हूँ बात समझ में आ गई होगी और उम्मीद भी है कि आप इस चीज़ को समझ चुके होंगे। अब आप कितना समझ चुके हैं, क्या समझ में आया, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि हाँ हम करने को तैयार हैं या हम नहीं तैयार हैं, हमसे नहीं हो पाएगा, हमसे हो पाएगा, क्या कन्फ्यूज़न है, कमेंट सेक्शन भरा पड़ा है। और एक रिक्वेस्ट है, हिंदी के विद्यार्थी है, उम्मीद करती हूँ कि हिंदी में ही कमेंट करें, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं पता है हिंदी के जितने भी कमेंट्स आते हैं ना, उनके स्क्रीनशॉट लेके मेरे व्हाट्सएप के स्टेटस पे ज़रूर लगाती हूँ। मुझे जो भी स्टूडेंट्स हिंदी में कमेंट करते हैं, मैं उनका स्क्रीनशॉट लेती हूँ और उसके बाद मेरे व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब भी विद्यार्थी हिंदी में मुझे यूट्यूब पे कमेंट करता है, तो कोशिश करें कि हिंदी में ही कमेंट करें। आप देखिए मैंने समझा दिया, ये हो गया। अब मैं आपको ये जो समय सारणी मैंने बनाई है उसके बारे में बता देती हूँ। उससे पहले कुछ लिखा है मैंने आप सभी के लिए। इतना तो करना ही होगा, कुछ पाना है तो परिस्थितियों से लड़ना ही होगा। दो नावों में हर बार डूबी है नौका, ले जानी है आप तो एक लक्ष्य साधना ही होगा। ये मैंने खुद ने लिखा है आप सभी के लिए, ठीक है। तो इतना तो आपको करना ही होगा। दो नाव में पैर आप रख नहीं सकते, रखते हैं तो आप मूर्ख हैं। हो सकता है मेरे शब्द आपको चुभ रहे हो, पर मैं सही बता रही हूँ, दो नावों में पैर रखने वाले का सिलेक्शन नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। आपको एक ही चीज़ चुननी होगी, एक ही मार्ग चुनना होगा। आप ये सोच रहे हैं कि मैं तो दोनों को ले लूँगा, हिंदी तो सेम ही है और मैं तो जीके कर लूँगा, तो फिर आपसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं है, क्योंकि रीट में आप कर चुके हैं। पहले सेकंड और फर्स्ट ग्रेड में तैयारी कर रहे थे, उसके बाद एक डेढ़ महीना रीट को दे चुके, परिणाम भी आप देख चुके हैं, ज़्यादा समझाने की ज़रूरत मुझे है नहीं। सीधे सा मुद्दे पे आऊँगी। ये है समय सारणी RPSC second grade GK plus Hindi, इसकी समय सारणी बनाई है। ये 26 तारीख का टारगेट है आपका हिंदी का, और ये 26 तारीख का आपका जीके का टारगेट है। क्या करना है, क्या टॉपिक पढ़ना है, देख लीजिए।
छब्बीस तारीख को आपको हिंदी में वर्ण व्यवस्था करनी है, स्वर व व्यंजनों का वर्गीकरण, शब्द शक्तियों के भेद, उनके उदाहरण और उसने कहा था चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी। अब आप कहेंगे, मैडम, ये तो आप पढ़ाएँगे, मैं तो पढ़ाऊँगी, ठीक है, लेकिन आप करेंगे, ठीक है ना। मैं आपको पीडीएफ ना भी भेजूँ ना तो भी मुझे पता है कि हर विद्यार्थी के पास उसने कहा था कि पीडीएफ है या फिर पुरानी जो गाइड है उसके अंदर, यानी पुरानी जो सेकंड ग्रेड की गाइड है हिंदी की, चाहे कोई सी भी गाइड हो, उसमें उसने कहा था ये कहानी है। दूसरी चीज़ आ जाइए इधर जीके में। जीके में क्या क्या पढ़ना है? राजस्थान की स्थिति, विस्तार, आकृति और उसका भौतिक स्वरूप, और राजस्थान की जलवायु जिसमें अपवाह प्रणाली, वनस्पति, कृषि, पशु संपदा। ये आपको हिंदी में पढ़ना है, ये आपको जीके में पढ़ना है। समझ में आ गई मेरी बात? अब एक इम्पोर्टेंट नोट है। क्या नोट है? उपयुक्त प्रकरण, यानी ऊपर जो ये दोनों टॉपिक्स लिखे गए हैं, चाहे हिंदी के हो चाहे जीके को हो, जीके का हो, इनके वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर का आपको अभ्यास करना है। समझ गए? कहाँ से? पुराने वर्षों के आए हुए पेपर से और यूट्यूब पे ये जहाँ भी मिले, जैसे भी मिले गूगल पे। यानी कि वर्ण व्यवस्था करी, इसके प्रश्नोत्तर, शब्द शक्ति करी, इसके प्रश्नोत्तर, और ये जो आप कर रहे हैं इसके तो आपको खुद को ही बनाने हैं। उसने कहा था चंद्रधर शर्मा गुलेरी के, आपको खुद को वन लाइनर बनाने पड़ेंगे और कोई ऑप्शन नहीं है। राजस्थान की स्थिति, विस्तार, आकृति, भौतिक स्वरूप, जलवायु, अपवाह प्रणाली, कृषि, पशु संपदा, इन सब के भी ऑब्जेक्टिव करने हैं। यानी कि जिस टॉपिक की डिटेल पढ़ रहे हैं उस टॉपिक के उसी दिन आपको एमसीक्यूज करने हैं, अगले दिन पे तो डालना ही नहीं है। उसी दिन प्रैक्टिस करेंगे किससे? पुराने सालों के आए हुए पेपर से और यूट्यूब से मिलो, गूगल से मिलो, कहीं से भी मिलो, ठीक है। अब आगे देखिए, ये है सत्ताईस तारीख का। सत्ताईस तारीख को आपको हिंदी में क्या पढ़ना है? शब्द वर्गीकरण, स्रोत के आधार पर आपको तत्सम, तद्भव, विदेशी पढ़ना है। काव्य की रीतियाँ पढ़नी है, काव्य के गुण, काव्य के दोष, और आपके सिलेबस में यही दोष, इसलिए मैंने लिख दिए। जीके में क्या करना है? राजस्थान का आपको डेयरी विकास, जनसंख्या वितरण, वृद्धि, साक्षरता, लिंगानुपात, जनजातियाँ, और राजस्थान के उद्योग, प्रमुख पर्यटन केंद्र। इसमें भी वही है, मैंने यही इम्पोर्टेंट नोट लगाया है आप सभी के लिए कि जो भी ये उपयुक्त प्रकरण है जो मैंने यहाँ लिखे हैं, इनके आपको वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर करने हैं। अब एक बात है, कि ये जो मैंने आपको टारगेट दिया है यहाँ पर 26 और 27 तारीख का, ये मैंने सिर्फ दो दिन का ही बनाया है, ठीक है। आप चाहें तो खुद से आगे से आगे इसको इसी तरह बना सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और नहीं मुझे बनाना है तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि मैं आपको आगे का बना के दे दूँगी। अब एक चीज़ है, मैंने ये टॉपिक्स लिख दिए, आप एक दिन में ये टॉपिक करेंगे और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे उसी दिन रात को सोने से पहले, चाहे आप 10 बजे सो रहे हैं, 11 बजे सो रहे हैं, 12 बजे, क्या आप ये टॉपिक कर पाए हैं, क्या ये ज़्यादा है? यदि आपको लग रहा है कि मैडम ये टॉपिक बहुत ज़्यादा है, इतना एक दिन में नहीं हो पा रहा, तो मैं आपके कमेंट सेक्शन के कमेंट्स पढ़ने के बाद ही अगला मैं 28 तारीख का बनाऊंगी। और आपको लग रहा है कि नहीं ये तो कम है, आप इसमें एक दो टॉपिक और ऐड कर दीजिए, हम कर लेंगे, तो मैं इसमें एक दो टॉपिक और ऐड कर दूंगी। तो जैसा आप कहेंगे वैसा ही बनेगा। ज़्यादा लग रहा है तो हम कम करेंगे, एक दो टॉपिक को कम लग रहा है तो मैं ऐड करूँगी, पर वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में जितने ज़्यादा कमेंट्स होंगे उसी के अनुसार मैं अगली रणनीति बनाऊंगी। और ये रणनीति आपको कैसी लगी है ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अगर आपको वास्तव में ये रणनीति अच्छी लगी है तो फिर आप वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। अगर आप लाइक नहीं करेंगे इसका मतलब आपको समझ में नहीं आई और आगे मुझे मेहनत करनी नहीं है, मैं अपना टाइम क्यों वेस्ट करूं। तो आपका लाइक बताएगा कि आपको ये रणनीति कैसी लगी और आप खुद बताएंगे कि टॉपिक ऐड करना है, कम करना है। तो ये मैंने आपको सब बता दिया। आप जो भी और आपके डाउट्स है, जो भी आपके प्रश्न हैं वो आप मुझे पूछ सकते हैं। हिंदी में ही पूछिए, हिंदी का चैनल है, हिंदी के स्टूडेंट्स है, काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये आपके सेकंड ग्रेड के विद्यार्थियों की रणनीति, जैसा कि मैंने कहा था कि मैं रीट के एग्ज़ाम के बाद आपको दे दूँगी, तो मैंने ये पूरा किया है। अब बारी आपकी है, आपको बताना है कैसा लगा है, क्या लगा है। अगले वीडियो में हम यहाँ पर जो ये नए टॉपिक्स हैं आपके सेकंड ग्रेड के, इनके साथ मिलेंगे। मैं आपको टारगेट दे दूँगी, चलना आपको है, और उसके बाद मैं आपको पेजेस में ही डिवाइड करूँगी, ठीक है ना। क्योंकि जो छोटे हैं वो तो मैं फिर भी पढ़ाऊँगी, पढ़ाने का मेरा इसीलिए नहीं है क्योंकि समय आपका ख़राब होगा, इस वजह से मैं चाहती हूँ आप अपने लेवल पे करें। मैं यहाँ पर आपको टारगेट है तो हमारे दिन भर का हो जाता है कि हाँ मैं ये करना है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। राधे राधे, हरे कृष्णा।